लबे ट्रैक पे ऐसा क्राक हो जाता है जिसके चलते ट्रेन नहीं जा पाता है तो ये क्राक कैसे होता है जेनरली ट्रैक दिन में एक्सपैंड होता है और रात में कंप्रेस होता है ये प्रोसेस सर्दी की मौसाम और बरसात की मौसाम में सबसे ज़्यादा होता है जिसके चलते compression और expense के बज़ा से ये crack आ जाता है लेकिन इस crack को फिर welding करके इसके पूरा पूरी feed बना के इसके उपर rail चलाया जाता है might welding है और floss butt welding process भी कहा जाता है ये ऐसा process करके railway को feed बनाया जाता है और आप देख सकते हैं कैसे इसके उपर high pressure डाल के इसको welding किया जा रहा है ये welding करने के बाद track कैसे दिखता है after welded अब देख सकते हैं after welding के बाद और ये polish करने के बाद ऐसा दिखेगा thank you